Hi everyone, this is Deepak Tripathi from NSCB Medical College Jabalpur. So guys, इस वीडियो में हम REGISTRATION के दौरान एमपी STATE COUNSELLING में कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लगने वाले हैं उसके बारे में डिस्कस करने वाले हैं। और लास्ट में मैं ये भी बताऊंगा कि REGISTRATION फीस कितनी होने वाली है और कुछ क्वेरीज हैं जो कि लास्ट में मैं डिस्कस करने वाला हूं वीडियो में कि जो 165 सीट्स हुई हैं तो उसका इफेक्ट क्या होगा कट ऑफ में, स्टेट मेरिट लिस्ट कब आने वाली है, तो ये सब कुछ बताने वाला हूँ। तो आप वीडियो को लास्ट तक देखें और यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन जरूर दबा लीजिएगा, ठीक है, जिससे आपको नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलिए हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहले जो REGISTRATION में नंबर वन डॉक्यूमेंट लगने वाला है NEET एडमिट कार्ड या NEET यूजी 2020 की REGISTRATION स्लिप। देखिए जो NEET एडमिट कार्ड है तो इस बार तो क्या हुआ कि जो रियल वाला मतलब है वो सेंटर में नहीं जमा कर लिया कोविड के कारण, ठीक है, क्योंकि इस बार थंब प्रिंट नहीं लगा, ठीक है। तो उसकी फ़ोटो कॉपी आपको चाहिए, ठीक है ना, फ़ोटो कॉपी ही चाहिए। जब आपका डॉक्यूमेंट स्क्रूटनी होगी तो फ़ोटो कॉपी ही चलेगी, ठीक है। फिर टेंथ की मार्कशीट, इलेवेंथ की मार्कशीट इसमें REGISTRATION स्लिप में लगेगी, बट उसमें ये है कि जब क्या बोलते हैं इस डॉक्यूमेंट की स्क्रूटनी होगी तब कोई ज़रूरी नहीं है। ट्वेल्थ की मार्कशीट, डोमिसाइल सर्टिफिकेट और एफिडेविट। देखिए डोमिसाइल सर्टिफिकेट एमपी का और एफिडेविट मतलब ये कि आपने केवल एक ही स्टेट के डोमिसाइल हैं, ठीक है ना। बहुत सारे लोग ऐसा है ना कि दो लोग दो स्टेट के नहीं, अगर आप दो स्टेट के डोमिसाइल हो गए, मान लीजिए एमपी के भी और अदर स्टेट का भी डोमिसाइल बना है, देन कैंसिल हो सकता है। तो इसलिए एक ही, या तो आप जिस स्टेट के हैं अदर स्टेट के एमपी के उसका डोमिसाइल लीजिए, जैसे मान लीजिए आप यूपी का भी है आपके पास एमपी का भी है तो आप एमपी का कर लीजिए, तो एमपी की STATE COUNSELLING अटेंड करिए जैसा आपके मार्क्स हैं, ठीक है ना। तो यूपी का कट ऑफ थोड़ा हाई जाता है, एमपी कट ऑफ नीचे है, ठीक है ना, तो एमपी का ही करिए। बट हाँ, उस एफिडेविट में ये लिखना पड़ेगा कि आपने अदर स्टेट के डोमिसाइल नहीं लिए हैं और उसको अदर स्टेट के डोमिसाइल को आपको बंद करवाना पड़ेगा, ठीक है ना। उसको अगर ऐसा कुछ हुआ ना, अब बाद में अगर पता चलता है तो आपका एडमिशन तो मिल जाएगा, बट उसके बाद आपका एडमिशन कैंसिल भी हो सकता है और आपके ऊपर एक्शन भी हो सकता है, ठीक है। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप अदर स्टेट के अगर लिए हैं तो उसको कैंसिल करवा लीजिए, ठीक है। और रही बात REGISTRATION फ़ीस कितनी लगने वाली है, तो REGISTRATION फ़ीस एक हज़ार रुपये लगने वाली है, ठीक। और एक बात यह है कि जो 165 सीट्स इंक्रीज हुई हैं, 70 इंदौर, 70 भोपाल एंड 25 रीवा, ठीक है, ये तो फ़ायदा करेगा, ठीक है ना। बट क्या है कि जबलपुर और अगर यहाँ पे ग्वालियर में सीट इंक्रीज हो जाती तो ज़्यादा अच्छा रहता, तो थोड़ा सा मतलब और कट ऑफ नीचे आ जाता, ठीक है ना।
तो देखते हैं स्टेट मेरिट लिस्ट भी आने वाली है और वैकेंसी, सीट वैकेंसी क्लियर हो जाए। अगर मान लीजिए फर्स्ट राउंड में अगर सीट इसमें इंक्रीज नहीं तो सेकंड राउंड के भी चांसेस हैं कि जबलपुर और ग्वालियर में सीट इंक्रीज हो जाए, क्योंकि अभी फिनिशिंग का काम चल रहा है वहाँ पे, क्योंकि लेक्चर थिएटर वगैरह वगैरह कोविड के कारण नहीं बन पाए हैं। तो देखिए शायद एक, एक महीने दो महीने में फिनिशिंग काम हो जाए एक महीने में, तो क्योंकि सेकेंड राउंड काउंसलिंग तो दिसंबर में स्टार्ट होनी है, तो मे बी ऐसा होता है, क्योंकि 2018 सेशन में भी क्या हुआ था कि दतिया तो इंक्लूडेड हो गया था फर्स्ट राउंड में, बट अदर जो विदिशा वगैरह थी वो सेकंड राउंड में इंक्लूडेड हुई थी। तो ऐसे चांसेस हैं कि सेकंड राउंड में इंक्लूड हो जाए, तो देखते हैं क्या होता है। तो अभी आप सीट वैकेंसी और स्टेट मेरिट लिस्ट का वेट करिए, उसके बाद मैं एक जैसे ही सीट, सीट वैकेंसी क्लियर होती है और स्टेट मेरिट लिस्ट होती है, उसके बाद मैं रिवाइज्ड कट ऑफ बनाऊंगा, ठीक है ना, तो उससे ज़्यादा क्लियर होगा और वो बहुत ही मतलब एक्यूरेट रहेगा, ठीक है ना, 99.99% एक्यूरेट होने के चांसेस हैं, क्योंकि ये स्टेट मेरिट लिस्ट के आने के बाद ज़्यादा क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो ये रही बात। और एक बात ये है कि बहुत से लोग मतलब बोल रहे थे स्कॉलरशिप का। देखिए स्कॉलरशिप का क्या है, जैसे मान लीजिए पहले सबसे पहले बात करते हैं मेधावी का, ठीक है ना। तो मेधावी का क्या है, मेधावी में जैसे मान लीजिए कि आपको गवर्नमेंट लिया है या प्राइवेट लिया, तो आपको फीस नहीं जमा करनी है, ठीक है ना, फीस नहीं जमा करनी है, बस आपको कॉशन मनी जमा करनी है, ठीक है ना। जब आपको डॉक्यूमेंट स्क्रूटनी होगा तो आपको कॉशन मनी जमा करनी पड़ेगी, वो भी चौदह हज़ार रुपये गवर्नमेंट में और शायद पच्चीस हज़ार रुपये प्राइवेट में, ठीक है ना। ये कॉशन मनी जमा करनी है, बाकी ट्यूशन फीस नहीं जमा करनी है आपको, ठीक है ना। और वो ट्यूशन फीस आपके जैसे मान लीजिए फर्स्ट ईयर का है, सेकेंड ईयर का, वो जो <coughs> ट्यूशन फीस आपको आएगी ना, तो वो डायरेक्ट आपके अकाउंट में नहीं आएगी, वो डायरेक्ट कॉलेज के अकाउंट में आ जाएगी इन केस ऑफ गवर्नमेंट, और आपके अकाउंट में आएगी इन केस ऑफ प्राइवेट, ठीक है ना। ये मेधावी का हो गया। बाकी जैसे पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप जो है, ठीक है ना, S T S C O B C वालों के लिए, उस केस में क्या होगा, उस केस में भी एडमिशन के दौरान आपको फीस नहीं जमा करनी होगी, ठीक है। उसमें भी आपको कॉशन मनी बस जमा करनी पड़ेगी, ठीक है, कॉशन मनी फोर्टीन थाउजेंड गवर्नमेंट में, ठीक है। अब देखिए क्या है कि जैसे मान लीजिए कि आपने वो फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर, ठीक है ना, तो उस केस में जो फीस आएगी जो मतलब रहती है गवर्नमेंट की, तो सबसे पहले आपके गवर्नमेंट आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र करेगी और उसके बाद क्या होगा, आप जाके गवर उसमें कॉलेज के अकाउंट में ट्रांसफ़र करेंगे, ठीक है ना। तो इस पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप में ये होता है कि आपको पहले आपके अकाउंट में आएगी, फिर उसके बाद आपको कॉलेज के अकाउंट में जमा करना पड़ेगा, ठीक है ना। बाकी पोस्ट मैट्रिक का मैं पीडीएफ ऑलरेडी डाल चुका हूँ, और जो ये क्रिएट प्रोफाइल एंड रजिस्ट्रेशन कैसे करते हैं इसका भी ऑलरेडी मैं पीडीएफ डाल चुका हूँ और वीडियो भी बना चुका हूँ, ठीक है ना। तो आप जाके चेक कर सकते हैं मेरे Telegram channel में, और इसकी वीडियो मैंने डिस्क्रिप्शन पे लिंक दे दिया है, ठीक है ना, तो आप वहाँ से भी चेक कर सकते हैं। तो this is all about registration, registration fees और ये स्कॉलरशिप का, ठीक है गाइस। तो यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।